Hello students, welcome to my YouTube channel. तो आप लोगों की जो है d.el.ed की कल अलॉटमेंट लिस्ट आ चुकी थी। जिसने भी अभी तक अपना नाम चेक नहीं किया है वो चेक कर सकता है। लिस्ट मेरे टेलीग्राम चैनल पर डाली हुई है, वहाँ पर से आप देख सकते हो। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आप लोगों को अट्ठारह सौ रुपये की फ़ी पेमेंट कैसे करनी है। तो फ़ी पेमेंट के लिए आपको एस सी ई आर टी की ऑफिशियल साइट पर आना होगा। यहाँ पर आने के बाद आप लोगों को क्या है, अप्लाई फॉर d.el.ed 2021, यहाँ पर आप क्लिक करोगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद रजिस्ट्रेशन नंबर डालना होगा, पासवर्ड डालना होगा, सिक्योरिटी पिन नंबर डालना होगा। ये सब फिल करने के बाद आपका डैशबोर्ड खुल जाएगा। डैशबोर्ड ओपन करने के बाद आप लोगों को ऐसा ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो नीचे आप लोगों का फ़ी पेमेंट का ऑप्शन है। यहाँ पर जाकर आप लोग क्या कर सकते हो, अपनी अट्ठारह सौ रुपये की फ़ी पेमेंट कर सकते हो। फ़ी पेमेंट करने के बाद आप लोगों को क्या करना है, इसका प्रिंट आउट निकलवा लेना है और उसकी दो फ़ोटोकॉपी करा लेनी है। दो फ़ोटोकॉपी कराने के बाद साथ में आप लोगों को क्या करना है, अलॉटमेंट लेटर का भी प्रिंट आउट निकलवा लेना है और इसकी भी जो है दो फ़ोटोकॉपी करा लेनी है। ये सब कराने के बाद आप लोगों को क्या करना होगा, अपनी सीट को या तो फ्रीज़ करना होगा या Float करना होगा। अगर आप फ्रीज़ करते हो सीट को तो आपका अगली लिस्ट में नाम नहीं आएगा और आप लोगों को उसी कॉलेज में एडमिशन लेना होगा। अगर आप अपनी सीट को Float कर देते हो तो अगली लिस्ट में आपका नाम आ जाएगा और आपकी जो प्रेफरेंस है, अब, अब जिसका, जिसमें आपका नाम आया है उससे ऊपर वाली प्रेफरेंस में आपका नाम आ जाएगा। मतलब उससे पहले जो आपने प्रेफरेंस भरी होगी उसमें आपका नाम आ जाएगा। डॉक्यूमेंट्स की अगर हम बात करें तो डॉक्यूमेंट्स मैंने वीडियो बनाई हुई है अलग से, वो वीडियो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस वीडियो को देख लेना। उसमें मैंने बताया हुआ है क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए होंगे और साथ में आप लोगों को मेडिकल सर्टिफिकेट किस तरह से बनवाना है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि d.el.ed से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। Thank you.